Pre board exams की स्ट्रैटेजी क्या करना है, एक महीने का टाइम टेबल आपको हर जगह मिल जाएगा, लेकिन आपको मैं वो गलतियां बताने वाला हूं, अगर आप लोगों ने ये गलतियां करी तो यकीन मानो आप लोग Pre Board Exams में अच्छा नहीं कर पाओगे, और Pre Board Exams में अच्छा नहीं कर पाओगे तो बेटा I am really sorry to say this, but आप अपने बोर्ड एग्जाम्स में भी बहुत अच्छा शायद ना कर पाओ। ठीक है, हार्श ट्रुथ आप लोगों को बता रहा हूं। तो मैं जो गलतियां आप लोगों को बता रहा हूं, आप लोग प्लीज बहुत ध्यान से इन गलतियों को सुनना और आप लोग ट्राई करना कि आप लोग ट्राई क्या करना है यार, आप लोगों को ये गलतियां करनी ही नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं मिस्टेक फाइव, जहां पे सबसे बड़ी गलती है, उससे चालू करता हूं। ठीक है, सबसे बड़ी गलती क्या है कि भाई हम लोग Pre Board Exams को सीरियसली ही नहीं लेते। हमको लगता है कि हम अपना एफर्ट बोर्ड एग्जाम में मार लेंगे सर, वहां पे हम लोग अच्छा कर लेंगे, Pre Board Exam को सीरियसली नहीं लेते। यकीन मानो अभी आप जितने ज्यादा हंस खेल रहे हो ना, एक डेढ़ महीने बाद ये चेहरा उतना ही उतर जाएगा, क्योंकि जब pre board के मार्क्स आएंगे ना तो वो आपको अफेक्ट करेंगे। आप जितना मर्जी उस चीज़ को हाइड कर लेना, उससे एस्केप करने की कोशिश कर लेना, लेकिन अगर आप लोग Pre Board Exam में अच्छा नहीं करते हो दोस्तों, तो अल्टीमेटली वो आपको अफेक्ट करेगा और वो अफेक्ट आपको आपके बोर्ड के एग्जाम्स में भी दिखेगा। वहां पर भी आप वो अपने ऊपर सेल्फ डाउट पक्का करोगे कि मैंने Pre Board Exams में उतना अच्छा नहीं किया था, तो क्या मैं Pre Board Exams में आ, अच्छा नहीं किया था तो क्या मैं बोर्ड एग्जाम्स में अच्छा कर सकता हूं या नहीं करता। तो इसलिए प्लीज एग्जाम्स को सीरियसली लो सबसे पहले तो। तो आपका सिलेबस अच्छे से आपको कंप्लीट करना और बाकी चीजें क्या नहीं करनी है, क्या गलतियां नहीं करनी है, उसके बारे में बताऊंगा। लेकिन सबसे बड़ी गलती ये है जो आप लोगों को अवॉइड करनी है, एग्जाम को सीरियसली लो, अपना फुल एफर्ट डालो, मार्क्स जैसे मर्जी आए ठीक है यार, एटलीस्ट आपको एंड में मान लो आपके एटी परसेंट आते हैं, एटी फाइव परसेंट आते हैं, एवरेज मार्क्स भी आते हैं, बट आपको ये तो पता है ना कि आपने एफर्ट डाला है, आपने दस चीजें थोड़ी सी नई सीखी हैं, आप जहां पे पहले थे उससे तो आगे हो, इंप्रूवमेंट आपको दिखना चाहिए। बाकी मिस्टेक्स पे आते हैं, अब चालू करते हैं मिस्टेक वन से। सबसे बड़ी गलती बच्चे करते हैं कि भाई वो ना बस थ्योरी ही पढ़ते रह जाते हैं। थ्योरी पढ़ लिया, वन शॉट कर लिए, थोड़े से छोटू मोटे से क्वेश्चन कर लिए और वहां पे काम हो गया। तो बेटा ऐसे काम नहीं बनता, आपको एटी ट्वेंटी रूल फॉलो करना पड़ेगा। एटी ट्वेंटी रूल क्या कहता है कि आप लोगों को भाई अगर ट्वेंटी परसेंट आप लोग थ्योरी पढ़ रहे हो, कॉन्सेप्ट्स को सीख रहे हो, तो एटी परसेंट आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। मैथ्स में प्रैक्टिस के बिना नहीं चलेगा। इसी से रिलेटेड एक दूसरी मिस्टेक है जो मैंने सेम स्लाइड पे लिखी है कि आप लोगों को क्या लगता है, जब हम देखते हैं ना कि सर ने ये क्वेश्चन करवाया, मैंने वीडियो देखी, मैं ना कॉपी और पेन लेके नहीं बैठा, मेरे को क्वेश्चन को देख के अच्छी फीलिंग आ रही है और मेरे को लग रहा है कि यार ये तो मैं बना ही लूंगा, एग्जाम में आएगा तो। लेकिन जब तक आप वो अपना पेन घिसोगे नहीं ना बेटा, तब तक आपका ब्रेन रेडी नहीं होता है। चाहे जितना मर्जी क्वेश्चन ईजी हो, आपको एग्जाम हॉल में वो जब प्रेशर रहता है ना सर पे, आपको हर चीज़ जीरो से ही स्टार्ट करनी है। बीच में कहीं पर सिली एरर हो जाएगा, कहीं पे कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाएगी और आप लोग अपने मार्क्स जो इजीली स्कोर कर सकते थे, आपके दिमाग में जो आपको लगता था, आप उन पे लूज आउट कर जाओगे। तो इसलिए क्वेश्चन को देख के वो अच्छी फील नहीं लेनी है, बस आप लोगों को क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट करना है। घर पे बैठोगे तो प्रैक्टिस करना है, करना पड़ेगा वो चीज, करना पड़ेगा वो चीज, ठीक है। उसके बाद मैं आता हूं तीसरी मिस्टेक पे। तीसरी मिस्टेक मेरी क्या कहती है बेटा कि अगर आप इनफ सैंपल पेपर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आप लोगों का एग्जाम टेम्परामेंट, आपको एग्जाम में किस तरीके से स्ट्रैटेजाइज करके पेपर को तीन घंटे में कंप्लीट करना है, वो चीज़ आप नहीं सीख पाओगे और वो बहुत ज़रूरी है। इसको बोर्ड एग्जाम्स के लिए मत छोड़ना। यूजुअली यही बच्चा गलती करता है कि ये सब चीज़ें वो क्या करता है, pre boards के बाद सीखना चालू करता है। और अगर आप ये चीज़ सब चीज़ें एडवांस में सीखना चालू कर दोगे बच्चों, तो आप लोग pre board exams में भी अच्छा करोगे, वहां से आपके कॉन्फिडेंस को बहुत अच्छा बूस्ट मिलेगा और आप लोग बोर्ड एग्जाम्स में पक्का फोड़ोगे। तो इसलिए आपको सैंपल पेपर्स प्रैक्टिस करके जाने हैं, बहुत ज़्यादा नहीं करने। अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो बेटा आप लोगों को एटलीस्ट तीन सैंपल पेपर जरूर करने हैं। इसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा बुक लेने की जरूरत नहीं है, मैंने पहले भी बताया। एक तो आपको ऑफिशियल सैंपल पेपर ही करना है जो cbse की वेबसाइट पे है। उसके बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठा लीजिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कैसे उठाएंगे, ईयर वाइज उठाएंगे। तो 2023 में जो बोर्ड एग्जाम हुआ था उसमें बहुत सारे सेट्स में पेपर आता है, आप कोई से भी दो सेट उठा लो अलग अलग दिन के, आपके तीन सैंपल पेपर हो जाएंगे और आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। सैंपल पेपर का मोटिव क्या है? सैंपल पेपर का मोटिव है कि ये फिक्स टाइम जोन में तीन घंटे में मेरे को अपने पेपर के लिए कैसे स्ट्रैटेजी बनानी है, मैं कौन से सेक्शन से चालू करूँ, कहीं मैं बहुत ज़्यादा स्लो तो नहीं जा रहा, कहीं मैं बहुत ज़्यादा तेज जाके सिली मिस्टेक्स तो नहीं कर रहा, ये सब चीज़ें आपको इन तीन सैंपल पेपर से एनालाइज करनी है और फिर अडॉप्ट करके मेन एग्जाम में इसको इंप्लीमेंट करना है। उसके बाद आती है बेटा मिस्टेक नंबर फोर, क्योंकि मिस्टेक नंबर फाइव के बारे में तो हम लोग पहली बात कर चुके हैं, तो ये लास्ट मिस्टेक है कि पीवाईक्यूज को आप मिस नहीं कर सकते। जो आपके स्कूल के टीचर्स हैं बेटा, वो आपके जो भी क्वेश्चंस उठाएंगे वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही उठाएंगे मैक्सिमम क्वेश्चंस, और उसके अलावा एग्जाम्पलर एग्जाम्पलर बुक आती है उससे उठाएंगे। ये दो रिसोर्सेज है जहां से आपके पेपर में क्वेश्चंस आपको भर भर के दिखेंगे। तो अगर आपने पीवाईक्यूज को प्रैक्टिस नहीं किया pre board exam से पहले तो भी आप लैक करोगे कहीं ना कहीं। और टेंशन मत लो, ये पीवाईक्यूज और एक आधा सैंपल पेपर तो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा होता हुआ, मैं वो चीज़ की गारंटी लेता हूँ। लेकिन आप लोगों को ये सब चीज़ें दिमाग में रखनी है कि आपको ये मिस्टेक्स अवॉइड करनी है। और सबसे बड़ी मिस्टेक जो बच्चा करता है वो ये है, pre board exams को सीरियसली नहीं लिया ना दोस्त, तो ultimately it will affect you and your board exam marks. Board exam अगर थोड़ा सा भी इधर उधर हुआ ना बेटा, तो अपने आप ही CUET का एग्जाम भी अफेक्ट हो जाएगा। तो ये एक चेन प्रोसेस है, चेन रूल सीखते हैं ना हम लोग डिफरेंशिएशन में, ये एक चेन प्रोसेस है। अगर आप पहली वाली सीडो सीडी पे एक तरीके से थोड़ी सी भी गलती करोगे तो आगे भी आप फॉल्ट कर सकते हो। इसलिए प्लीज़ थोड़ा सा सचेत रहें। इसी चीज इसी इंफॉर्मेशन को देने के लिए मैंने ये वाला वीडियो बनाया था। आई होप मैं जो आप तक पहुंचाना चाहता था संदेश वो आपको मिल गया होगा। This is your mathematics mentor Gagan Makkar saying goodbye to you now. जय हिंद।